सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल zaayega Seller Gyan को और बेल बटन पे क्लिक करें हमारे E-COMMERCE रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हाय दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल zaayega Seller Gyan पे। और आज हम जानेंगे Snapdeal registration आप कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, रजिस्ट्रेशन से पहले आपको डॉक्यूमेंट्स रेडी करना है, तो डॉक्यूमेंट्स के लिए हम अलग से वीडियो बनाए हैं, आप लिंक ज़रूर चेक करें एक बार। तो चलिए स्क्रीन पे देखते हैं।
तो दोस्तों आइए देखते हैं Snapdeal पे आप सेलर रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे। आप snapdeal dot com पे जाके राइट हैंड साइड पे ऊपर में ही आपका sell on Snapdeal ऑप्शन रहता है, वहाँ पे आप क्लिक करके डायरेक्ट पेज को ओपन कर सकते हैं या फिर अपने ब्राउजर में जाके sellers dot snapdeal dot com open कर सकते हैं। तो आइए Snapdeal registration process हम शुरू करते हैं। और Snapdeal पे रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको चाहिए company name, email ID, mobile number, pin code चाहिए, कंपनी का पैन नंबर चाहिए और जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो है टीन और वैट नंबर। यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन करने के फर्स्ट स्टेप में ही आपको टीन और वैट नंबर जो है Snapdeal को देना पड़ता है। तो अगर आप अगर आप वैट एग्जेम्प्टेड कैटेगरी में सेल करते हैं या फिर आप टैक्सेबल प्रोडक्ट सेल करते हैं, आप यहाँ पे आपको टीन और वैट नंबर जो है वो देना ही पड़ेगा। और अगर आपका प्रोडक्ट कैटेगरी जो है एग्जेम्प्टेड है, टैक्स एग्जेम्प्टेड है, तो आप यहाँ पे इस फॉर्म के ज़रिए तो आप रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाएंगे। तो आपको सेलर ऑनबोर्डिंग टीम को मेल करना होगा कि आपका जो कैटेगरी है वो टैक्स एग्जेम्प्टेड है और आप Snapdeal पे सेल करना चाहते हैं। यहाँ पे देखिए जैसे कि इन्फॉर्मेशन है, four simple steps to start selling online. पहले रजिस्टर कीजिए, फिर लिस्ट योर प्रोडक्ट्स, फिर receive your orders, pack and ship, and then last जो है get payments and grow your business. यहाँ पे और भी सेलर सक्सेस स्टोरीज भी दिया हुआ है, आप देख ले एक बार। तो अभी चलिए रजिस्ट्रेशन फॉर्म हम भरते हैं। यहाँ पे आपको कंपनी नेम, ईमेल आईडी, फिर आपको एक पासवर्ड यहाँ पे भरना है, फिर मोबाइल नंबर और आपका पिकअप पिन कोड, यहाँ पे पैन नंबर, टीन और वैट नंबर आपको भरना है। फिर आपको सेल नाउ बटन पे क्लिक करना है। फिर आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, वो वन टाइम पासवर्ड ओटीपी आपको यहाँ पे भरना है। फिर आपको वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करना है, तो आपका मोबाइल नंबर जो है वेरीफाई हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए जो वेलकम पेज ओपन हुआ है, यहाँ पे शो कर रहा है कि ईमेल जो है अभी तक वेरीफाई नहीं हुआ है, तो आपको ईमेल चेक करना है। एक वेरिफिकेशन लिंक जो है Snapdeal आपको भेजेगा, तो आपको ईमेल आईडी जो है वेरीफाई करना होगा और वहाँ पे एक वेरिफिकेशन कोड आएगा आपके मेल में, तो वो जो है वेरिफिकेशन कोड आपको यहाँ पे बॉक्स में देना होगा और यहाँ पे आप, आपका ईमेल आईडी जो है वेरीफाई हो जाएगा, हो जाएगा यहाँ से। यहाँ पे आपको नेम देना है और कैटेगरी सिलेक्ट करना है और यहाँ से आप कैटेगरी सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे सारे कैटेगरी लिस्ट है तो आपको यहाँ से सिलेक्ट करना होगा। आप एक साथ दो तीन कैटेगरी भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो एक बार में ही वो रजिस्ट्रेशन करने के वक्त ही आपका प्रोडक्ट लिस्ट करना चाहते हैं जिन कैटेगरी में, वो सारे कैटेगरीज एक साथ ही रजिस्टर हो जाएगा। फिर आप यहाँ पे नेक्स्ट में क्लिक कीजिए और यहाँ पे आपको अभी पिकअप एड्रेस भरना होगा, जहाँ से आपका ऑर्डर पिकअप होगा वो एड्रेस आपको यहाँ पे देना है। फिर आपको यहाँ पे नेक्स्ट क्लिक करना होगा। फिर आपको बैंक डिटेल्स भरना होगा, अकाउंट नंबर और बाकी बेसिक डिटेल्स। फिर यहाँ पे देखिए आ रहा है कि dear seller we are in the process of verifying your details which would take up to two working days, thank you. और यहाँ पे देखिए करंट स्टेटस जो यहाँ पे शो कर रहा है पेंडिंग वेरिफिकेशन। तो यहाँ पे क्या होता है कि आप फॉर्म तो सबमिट कर दिए हैं, तो Snapdeal से आपको कॉल आएगा ये सारे डॉक्यूमेंट्स जो है वेरीफाई करने के लिए। जैसे कि देखिए नेक्स्ट स्टेप्स यहाँ पे दिया हुआ है कि आपका पहले जो होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन बाय Snapdeal, तो वेरीफाई होगा Snapdeal से आपका सारे डॉक्यूमेंट्स। और यहाँ पे देखिए और भी एडिशनल इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है, जैसे कि अगर आप ब्रांडेड प्रोडक्ट सेल करना चाहते हैं तो वो कौन सी डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए। फिर आपको Snapdeal की कमीशन और स्ट्रक्चर जानना है, कमीशंस और चार्जेस जाननी है तो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं वी और कमर्शियल टर्म्स। फिर आप यहाँ से चेक कर सकते हैं कौन सी प्रोडक्ट्स जो है बैंड है Snapdeal में। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आप जरूर एक बार चेक कर लीजिएगा लिस्टिंग करने से पहले। अभी Snapdeal टीम से जब आपका अकाउंट डॉक्यूमेंट जो है आपका वेरीफाई हो जाएगा, कोई एक ईमेल आएगा Snapdeal कि आपका डॉक्यूमेंट वेरीफाई हो गया है और आप लॉग इन कर ले, तो आपको तब seller dot Snapdeal dot com पे आपको लॉग इन करना है अपनी ईमेल आईडी और पासवर्ड के साथ। अभी ये आपका Snapdeal का डैशबोर्ड जो है ओपन हुआ है। मैसेज आ रहा है Snapdeal से कि आपका जीएसटी नंबर जो है फर्स्ट जुलाई से पहले आपको Snapdeal पे अपडेट करना होगा। अगर आप नहीं अपडेट करेंगे तो फर्स्ट जुलाई के बाद आपका तो आप आगे ऑनलाइन सेलिंग नहीं कर पाएंगे Snapdeal से। इसको स्किप कर देते हैं मैसेज को। तो पहले हम ऑर्डर्स पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे आपका कोई भी ऑर्डर नहीं है, न्यू अकाउंट है, तो यहाँ पे नो ऑर्डर्स here ही दिखाएंगे। तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। फिर आप यहाँ से देखिए पैकिंग मटेरियल आप यहाँ से रिक्वेस्ट कर सकते हैं। तो पैकिंग मटेरियल के लिए हमारे अलग से भी वीडियो है, उसे आप चेक कर सकते हैं वो सारे वीडियोस। अभी नेक्स्ट ऑप्शन जो है कैटलॉग का है, यहाँ से ही आपको प्रोडक्ट जो है अपलोड करना होगा। तो यहाँ पे आप इन स्टॉक प्रोडक्ट देख सकते हैं, आउट ऑफ स्टॉक प्रोडक्ट्स यहाँ से देख सकते हैं। फिर यहाँ पे ऐड प्रोडक्ट करके लिस्ट कर सकते हैं। फिर आप कैटलॉग के बाद यहाँ से आप रिटर्न्स जो है, कुरियर रिटर्न, बायर रिटर्न, वो सारे आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। अब देखते हैं एच डी प्लस क्या है। एच डी प्लस दोस्तों जैसे फ्लिपकार्ट का है fulfilment centre, fulfilment by Flipkart F B F, वैसे अमेजन का है F B A fulfilment by Amazon, तो वैसे ही Snapdeal का है एच डी प्लस। फिर नेक्स्ट देखिए यहाँ पे ग्रो योर बिजनेस, आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। बेस्ट सेलिंग प्रोडक्ट क्या है, आपका कौन से प्रोडक्ट का सेल ज़्यादा आ रहा है, कम आ रहा है, ये सब चेक कर सकते हैं। फिर इसके बाद आप पेमेंट यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो ये पेमेंट टैब से आप payments, transactions, commission invoices, payment statement, ये सारे कुछ यहाँ से चेक कर सकते हैं। और यहाँ पे आप टीडीएस क्लेम भी आप कर सकते हैं। तो आपको टीडीएस सर्टिफिकेट देना होगा टीडीएस रीइंबर्समेंट के लिए, तो आप यहाँ पे क्लेम कर सकते हैं टीडीएस का। फिर Snapdeal पे भी लोन की सुविधा है, अगर आपका बिजनेस जब ग्रो करने लगेगा, आपका ग्रो होगा तो आपको यहाँ से लोन मिल सकता है। फिर आइए देखते हैं रिपोर्ट्स। अब रिपोर्ट्स टाइम में आप सारे रिपोर्ट्स यहाँ से चेक कर सकते हैं, वो चाहे प्रोडक्ट रिलेटेड हो, वो चाहे ऑर्डर रिलेटेड हो, सारे रिपोर्ट्स आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। फिर आप यहाँ से परफॉर्मेंस चेक कर सकते हैं, आपका अकाउंट परफॉर्मेंस कैसा है, आप रेटिंग यहाँ से चेक कर सकते हैं। फिर यहाँ पे देखिए सपोर्ट ऑप्शन है, आपको स्नैपडील सेलर सपोर्ट को कांटेक्ट करना है तो यहाँ पे आप देखिए क्वेरीज में जाइए, क्वेरीज में जाके यहाँ से आप टिकट रेस कर सकते हैं। यहाँ पे आपको कैटेगरी सिलेक्ट करना होगा, कौन सी कैटेगरी में आपका प्रॉब्लम है, इशू आ रहा है, उस हिसाब से आप सेलर सपोर्ट को कांटेक्ट कर सकते हैं। तो ऐसे आपको यहाँ पे आपका क्वेरी लिख के सबमिट करना है। और यहाँ पे देखिए ओपन क्वेरीज और क्लोज क्वेरीज में आपको जो है यहाँ पे डिटेल में आएगा आप जो सेलर सपोर्ट को कांटेक्ट किए हैं। और यहाँ पे राइट हैंड साइड में देखिए आपका स्टोर नेम जहाँ पे शो कर रहा है, यहाँ से आप प्रोफाइल को मैनेज कर सकते हैं, सेटिंग चेक कर सकते हैं आप। यहाँ पे आप मैनेज प्रोफाइल में क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे सारे डिटेल्स, आपका स्टोर का डिटेल्स एक साथ दिखाएगा। यहाँ पे basic details, address details, business details सब यहाँ पे दिखाएगा आपको। और सबसे ऊपर देखिए यहाँ पे बायर मैसेजेस है, तो बायर अगर आपको कांटेक्ट कर रहे हैं तो यहाँ पे आप डायरेक्टली बायर मैसेज में क्लिक करके चेक कर सकते हैं। फिर आपका नोटिफिकेशन, कोई भी नोटिफिकेशन आएगा स्नैपडील से तो यहाँ पे आपको शो करेगा।
तो उम्मीद करते हैं दोस्तों स्नैपडील registration process आपको क्लियर हो गया होगा और स्नैपडील डैशबोर्ड में जो जो ऑप्शंस है सारे की जानकारी आपको मिली है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप लाइक करना ना भूलें और अगर आप आपका कोई भी सवाल है आप कमेंट करके पूछिए और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब अवश्य कीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपका समय शुभ रहे।